हेलो एवरीवन, इस सीरीज में हम पढ़ेंगे कि पाइथन में पैंडा क्या होता है और उसे कैसे यूज करा जाता है। क्या पैंडा में हमको ज़रूरत होती है, पाइथन में हमें क्या चाहिए पैंडा होने के लिए और इसका कहाँ कहाँ उपयोग होगा, इस लेक्चर की पूरी सीरीज में हम पढ़ने वाले हैं। इसके अंदर हम आईपी का जो ट्वेल्थ क्लास का कोर्स है CBSE का, वो पूरा कवर करेंगे और इसके लिए अब जो हम बुक रेफर करेंगे वो होगी सुमिता अरोरा की इंफॉर्मेटिक्स प्रैक्टिसेस। इसके अंदर आपको कोर्स की सभी इंपॉर्टेंट चीज़ें मिल जाएंगी जो जो इसमें इंक्लूड होती है। सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन देख लेते हैं कि पैंडा का इंट्रोडक्शन क्या होता है। तो यहाँ पर लिखा हुआ पैंडा और Python pandas is Python's library for data analysis. मतलब पैंडा एक पाइथन की लाइब्रेरी होती है जो डेटा का एनालिसिस करती है कि डेटा कैसा है, उसमें क्या-क्या डाला गया है, उसमें किस-किस टाइप के डेटा टाइप इंक्लूड करे गए हैं, ये सब इसमें बताया जाता है। Pandas has derived its name from panel data system. Panel का पी ए एन, डेटा का डी ए और सिस्टम का एस मिलाकर बनता है पैंडास, जो कि होता है पैनल डेटा सिस्टम। पैनल का मतलब होता है which is econometric term for multi dimensional structure data set. Means panel data system मतलब होता है एक तरह से जैसे हम एक्सेल पढ़ते हैं, एम एस एक्सेल, तो उसके अंदर ये जो टेबल बनी हुई है, तो अगर ये सिंगल टेबल है या फिर ये मल्टी डायमेंशनल टेबल है। मल्टी डायमेंशनल मींस इसमें बहुत सारे रो और कॉलम्स हैं, तो इस सेटिंग्स को हम कहते हैं मल्टी डायमेंशनल और यही काम हम पैंडा के द्वारा पाइथन में कर सकते हैं। अब इसमें हम सबसे पहली स्टेप जो आएगी यहाँ पर वो आएगी import pandas as PD. Means आपको अपने प्रोग्राम में जाना है, अपने आईडीई में जाना है और वहां पर लिखना है इंपोर्ट पैंडास एज पीडी। सबसे पहली स्टेप आपको यही करना है कि अपने पैंडा को अपने प्रोग्राम में लेकर आना है। उसके लिए जैसे हम लेकर आए थे तो हमने उसका एक एलियास दे दिया है पीडी। मींस जहां जहां पर हमको पैंडा लिखने की जरूरत होगी वहां वहां पर हम इतना बड़ा वर्ड ना लिखकर पीडी से ही काम चला लेंगे, जिससे हमारा काम आसान हो जाएगा और जल्दी से कंप्लीट भी हो जाएगा। आप चाहें तो इसको नहीं लिखें तो भी चलेगा, बस डिफरेंस ये आएगा कि आपको हर जगह पर पैंडास ही लिखना होगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि नहीं इतना बड़ा वर्ड कौन बार बार लिखेगा या उसमें टाइम बहुत लगता है, तो उसके लिए आप कर देंगे एज पीडी। पीडी की जगह पर आप कुछ भी दे सकते हैं, बस वो आपको ध्यान रखना है कि जो आप देंगे वही आपको आगे यूज करना है। जैसे पीडी लिखा है तो आगे मैं पीडी को ही यूज करूंगा पैंडा की जगह पर। ऐसे आपको इसमें काम करना है। सबसे पहली स्टेप ये हो गई है। नेक्स्ट स्टेप इसमें देखते हैं कि उन्होंने बता रखा है कि पैंडा जो है हमारा सक्सेसफुली हमने इंपोर्ट करवा लिया है।
अब इसमें पैंडा के बारे में बताया गया कि क्यों पैंडा को यूज करा जाता है। ये थ्योरी वाली चीजें हैं, इसे हम पढ़कर समझ सकते हैं और इसमें आपको पता चल जाएगा कि कैसे कैसे कहाँ कहाँ काम में आता है। अब आते हैं प्रैक्टिकल पर। पाइथन में पैंडा में दो डेटा स्ट्रक्चर होते हैं। डेटा स्ट्रक्चर मीन्स डेटा को रखने का एक अरेंजमेंट या व्यवस्था, उसे हम कहते हैं डेटा स्ट्रक्चर। पहला जो डेटा स्ट्रक्चर है वो आता है यहाँ पर सीरीज, दूसरा आता है डेटा फ्रेम। यहाँ पर बताया गया सीरीज क्या होता है और डेटा फ्रेम क्या होता है। सीरीज का मतलब सीधा सा है कि एक सिंगल कॉलम वाला डेटा। मीन्स सपोज करिए आपके पास एक क्लास है, उस क्लास में यदि मैं सबके नाम एक लिस्ट में लिख लूं तो जो केवल नाम लिखे हैं मैंने वो नाम कहलाते हैं सीरीज। बट जब आप मल्टीपल सीरीज को मिला देते हैं, सपोज करिए नेम्स लिख लिए, फिर यहाँ पर उनकी क्लासेस भी लिख ली और यहाँ पर उनके टोटल मार्क्स या परसेंटेज लिख लिए, तो ये तीन जो कॉलम मिलेंगे, ये तीन कॉलम मिलकर एक डेटा फ्रेम बना देंगे। यही यहाँ पर बताया गया है कि सीरीज मतलब होता है जो सिंगल कॉलम के डेटा को रखता है, जैसे यहाँ पर सिंगल कॉलम है ए बी सी डी ई, और डेटा फ्रेम जो होता है वो यहाँ पर मल्टीपल कॉलम को इंक्लूड करता है। इसमें ये जो जीरो वन टू थ्री या one two three four five six आ रहा है, ये इसका इंडेक्स कहलाता है। इंडेक्स मीन सीरियल नंबर, जैसे स्टूडेंट्स को रोल नंबर मिलता है वैसे ही यहाँ पर डेटा को इंडेक्स दिया जाता है। ये चेंजेस करे जा सकते हैं, इन्हें हम आगे चलकर देखेंगे। इसमें पूरा बता रखा है इन्होंने कि सीरीज और डेटा फ्रेम में क्या-क्या डिफरेंस होता है। इन्हें हम आगे चलकर पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे काम करता है ये। अब आपको नमपाई भी लेकर आना है एज एनपी। नमपाई का हम यूज करने वाले हैं, इसमें बहुत सारे हम फंक्शंस डालेंगे जिसमें नमपाई का यूज होगा। तो हम यहाँ पर एक और लाइन अपने प्रोग्राम में लिख लेते हैं, इंपोर्ट नमपाई एस एनपी। आप चाहें एनपी की जगह कुछ और भी लिख सकते हैं, वो आपके ऊपर है। अब इसमें हम देखते हैं नेक्स्ट कि सीरीज में हम कैसे कैसे सीरीज को डिक्लेयर कर सकते हैं, उसमें क्या-क्या तरीके होते हैं। जैसे पहला इसने बता रखा है कि अगर आप चाहें किसी डेटा को सीरीज में कन्वर्ट करना तो आप यूज करेंगे सीरीज फंक्शन। यहाँ पे इसने सीरीज एक फंक्शन यूज कर रखा है। फंक्शन क्या होता है? तो फंक्शन वो होता है जिसमें एक नाम होता है, साथ में दो पैरेंथेसिस होते हैं, दो ब्रैकेट्स होते हैं और उन ब्रैकेट्स में कोई वैल्यू डाली जाती है। फंक्शन का काम ऑलरेडी डिसाइडेड रहता है कि वो क्या करने वाला है। जैसे यहाँ पर सीरीज नाम का जो फंक्शन है वो ऑलरेडी डिसाइडेड है कि ये फंक्शन आपके डेटा को सीरीज में कन्वर्ट कर देगा। इसके लिए सबसे पहले आपको एक वेरिएबल लेना है, हम ले लेते हैं ए, और सपोज करते हैं कि हमको कोई सीरीज बनानी है। अब सीरीज जो है वो फंक्शन डायरेक्ट नहीं आता है पाइथन में, आपको पहले पेंडा को लाना होगा, उस पेंडा के साथ में वो सीरीज नाम का फंक्शन आता है। तो हम ऑलरेडी पेंडा को ला चुके हैं और उसको हम पीडी के रूप में लिख चुके हैं।
तो अब हम क्या करेंगे, हम बोलेंगे कंप्यूटर को कि हमारे पेंडा यानी कि पीडी में एक सीरीज नाम का फंक्शन है, उसे यहाँ पर इंपोर्ट करवाइए। आपको पीडी लिखना जरूरी है क्योंकि सीरीज किस जगह का फंक्शन है, बाय डिफॉल्ट तो पाइथन में आता नहीं है ये, तो कहाँ से आया फिर, तो वो यहाँ पर बताना पड़ता है कि ये मेरा पेंडा से आया है यानी कि पीडी से आया है। तो पीडी में सीरीज नाम का फंक्शन यूज करेंगे हम, इसके लिए पैरेंथेसिस लगाएंगे। उसके बाद आप यहाँ पर चाहें तो एक और पैरेंथेसिस दे दें या फिर स्क्वायर ब्रैकेट कुछ भी दे सकते हैं। फिर लिख देंगे one two three four, comma से सेपरेट करेंगे वैल्यू को, और फिर यहाँ पर जो हमने पीडी से सीरीज फंक्शन यूज करा है, मतलब पेंडा से हमने सीरीज फंक्शन को यूज करा है और उसमें हमने सीरीज दे दी वन टू थ्री फोर, तो ये पूरी के पूरी वैल्यू जाकर स्टोर हो जाएगी हमारी ए के अंदर। तो अब जब आप प्रिंट करवाएंगे तो पीडी या सीरीज प्रिंट नहीं करवाएंगे, ये पूरा हमने डाल दिया है ए के अंदर, तो हम डायरेक्ट ए को प्रिंट करवाएंगे, प्रिंट ए, और फिर इसे रन करेंगे। जैसे हम रन करेंगे यहाँ पर हमारा आंसर आ गया वन टू थ्री फोर। उसके साथ में जो जीरो वन टू थ्री है ये इसका इंडेक्स है यानी कि सीरियल नंबर है। इंडेक्स, इंडेक्स हमेशा जीरो से स्टार्ट होता है, इसलिए यहाँ पर भी जीरो से स्टार्ट करा गया है। यदि आपको लगता है कि नहीं जीरो से स्टार्ट नहीं करना है तो आप यहाँ पर नया इंडेक्स भी दे सकते हैं, वो हम आगे चलकर देखते जाएंगे कैसे दिया जाता है। उसके बाद यहाँ पर उन्होंने वही बता रखा है कि सीरीज जो डिक्लेयर करना है, जो अभी हमने थोड़ी देर पहले करा था वो भी यहाँ पर दिया हुआ है। ये वाला प्रोग्राम अभी हमने चलाया था, मैंने कहा था कि आप चाहें तो स्क्वायर ब्रैकेट भी दे सकते हैं और चाहें तो पैरेंथेसिस भी दे सकते हैं। हमने पैरेंथेसिस दिया था, अगर आप स्क्वायर ब्रैकेट भी देंगे तब भी वही आंसर आपको मिलेगा। ये होता है हमारा सीरीज का एक इंट्रोडक्शन छोटा सा। उसके बाद अब हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर इसने बता रखा है कि आप चाहें तो अल्फाबेट्स को भी सीरीज में दे सकते हैं। अल्फाबेट्स और नंबर्स में हमेशा एक डिफरेंस रहता है कि जब भी कभी आप किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में नंबर्स को प्रिंट करवाते हैं तो विदाउट एनी इन्वर्टेड कॉमा देते हैं, लेकिन अगर अल्फाबेट्स हैं तो वहां पे आपको इन्वर्टेड कॉमा देना होता है। जैसे इन्होंने दे रखा था ओ, फिर कॉमा एच कॉमा ओ। अब इसे हम प्रिंट करवाते हैं तो यहाँ पर हमारा आंसर आ गया है ओ एच ओ और यहाँ पर उसका इंडेक्स नंबर उसे मिल चुका है। तो कहने का मतलब है कि सीरीज में आप चाहें तो अल्फाबेट्स का उपयोग भी कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस आपको उसको इन्वर्टेड कॉमा में लिखना होता है। ये हर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का यही रूल होता है कि अल्फाबेट्स हमेशा जब भी प्रिंट करवाने होते हैं तो इन्वर्टेड कॉमा में दिए जाते हैं, बट नंबर्स को आप डायरेक्ट भी दे सकते हैं। ज्यादातर जगह 90% जगह पर यही रूल यूज होता है, कहीं कहीं एक्सेप्शन होता है, उसे हम बाद में देख सकते हैं।
नेक्स्ट आता है यहाँ पर कि आप चाहें तो पूरी स्ट्रिंग ही एक बार में प्रिंट करवा दें, लेकिन आप एक बात का इसमें ध्यान दीजिएगा, उसने यहाँ पर लिखा है सो फनी और वो डबल इन्वर्टेड कॉमा में लिखा है। आप चाहें तो सिंगल में भी लिख सकते हैं, कोई डिफरेंस नहीं आएगा। यहाँ पर उन्होंने लिखा सो फनी और बहुत लोगों को ये लगता है कि एस अलग आएगा, जैसे यहाँ पर ओ एच ओ आ रहा है वैसे ही एस आएगा, फिर अगले नंबर पर ओ आएगा, फिर स्पेस आएगा, फिर एफ आएगा, ऐसा नहीं है। हमने जब ओ एच ओ प्रिंट करवाया था तो हमने हर किसी को यहाँ पर सेपरेट डबल इन्वर्टेड कॉमा दिए थे, डबल नहीं सिंगल सेपरेट इन्वर्टेड कॉमा हमने दिए थे सबको। लेकिन जब हमने सो फनी लिखा तो हमने एक इन्वर्टेड कॉमा दिया और उसके अंदर ही सो फनी लिख दिया। तो कहने का मतलब है कि इन्वर्टेड कॉमा के अंदर लिखी हुई चीज एक सिंगल ऑब्जेक्ट होता है, तो ये एक ऑब्जेक्ट है ना कि अलग-अलग है। हाँ, अगर यहाँ पर मैं इनको सेपरेट कर देता, फिर कॉमा लगाकर फिर ओ को यहाँ कर देता, तो हाँ अभी अलग-अलग हो जाते। पर जब हमने इनको एक में ही रखा है, एक इन्वर्टेड कॉमा में, मतलब ये सिंगल ऑब्जेक्ट है। अब इसे हम प्रिंट करवाते हैं। जैसे हमने प्रिंट करवाया, एक ही ऑब्जेक्ट प्रिंट हुआ जीरो वाले इंडेक्स पर, जो कि कहलाया सो फनी। तो कहने का मतलब है कि इन्वर्टेड कॉमा में दी हुई वैल्यू सिंगल वैल्यू ही कहलाती है। अगर आपको अगली वैल्यू भी देना है तो आपको कॉमा करके एक और इन्वर्टेड कॉमा लगाना होगा, फिर उसके अंदर वैल्यू देना होगी। ये यहाँ पर बताया गया है। उसके बाद नेक्स्ट आता है I am laughing. जैसा मैंने कहा था अभी कि सो फनी तो एक सिंगल हो गया था, लेकिन अगर आपको I am laughing लिखना है और I am और लाफिंग तीनों को अलग-अलग जगह रखना है तो आपको तीनों को अलग-अलग इन्वर्टेड कॉमा में देना होगा। I comma M comma double inverted comma laughing. अब हम इसे प्रिंट करते हैं। इस बार ये तीन अलग-अलग ऑब्जेक्ट हुए हैं और इंडेक्स हमारा टू तक गया है, क्योंकि हमने हर किसी को डबल इन्वर्टेड कॉमा खुद का एक दे रखा है। सो फनी में हमारा सिंगल वाला था डबल इन्वर्टेड कॉमा, जिसमें हमने एक ही डबल इन्वर्टेड कॉमा दिया और लिख दिया था, इसलिए वो एक ऑब्जेक्ट था। यहाँ पर हमने सबको अलग-अलग ऑब्जेक्ट बना दिया है। I hope आपको इस वीडियो में ये समझ में आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर जो हम पढ़ने वाले हैं उसमें हम आगे का पढ़ेंगे एनपी के द्वारा रेंज कैसे दी जाती है और उसमें टाइल, लाइन स्पेस, ये सभी फंक्शन पढ़े जाएंगे। इस वीडियो में इतना ही रहेगा ताकि एक बार में ज़्यादा लोड ना हो और आपको पढ़ने में भी ये आसान लगे। तो इस वीडियो में इतना ही है। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए thank you and good bye.